नमस्कार दोस्तों मैं प्रवीन सिंग आप सभी का चंद्रा इंस्टिट्यूट के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं मित्रों मन्डी परशत का ये दूसरा प्रेक्टिस सेट है जिसमें हमने आपको 10 कुश्चन दिये हैं एक बार आप इन दसों कुश्चन को ध्यान से देख लें फिर हम इसको सौल्व कराते हैं लॉंग, साट, ट्रेक, सारी चीजें बताते हैं एक बार आप सारे कुश्चन पर निगाह दोडा लीजिए सारे कुश्चन देख लें जैसे पहला कुश्चन, दूसरा, तीसरा, चौथा, पच्वाँ और इधर मैंने दे रखे हैं 6, 7, 8, 9 और 10 दस कुश्चन दिया हैं और सभी बहुत ही इंपोर्टेंट हैं आपके एक्जाम की दिरिश्टि से ठीक है दोस्तों तो आईए हम लोग सुरू करते हैं पहला कुश्चन, देखे दोस्तों मैंने पहला कुश्चन दिया है एक ब्यक्ति 200 किलो मीटर की दूरी एक निश्चित चाल से चत्य करता है या चलता है यदिवा अपनी चाल को 5 किलो मीटर प्रतिघंटा बढ़ा दे तो समय में 2 घंटे की कमी आ जाती है वास्तविक चाल ग्याद कीजिए तो मित्रों इसके लिए पहले हम मानेंगे वास्तविक चाल एक्स है ब्रिद्धी वाली चाल है एक्स प्लस 5 तो बहुत टाइम लग जाएगा तो इसके लिए एक छोटा समय ने रूल क्रियेट किया यहाँ पर आप सलूसन देखिए पहले कुश्चन का कि अगर ऐसा है ब्रिद्धी और कमी से रिलेटेड कुश्चन तो आपको कुछ नहीं करना है दी एक्स अपांटी का ऐसा फैक्टर करना है ऐसा गुड़नखंड करना है कि इनके बीच का डिफरेंस अंतर जितना भी रहे जैसे इसमें है पांच किलो मीटर तो पांच के बराबर अंतर ब्रिद्धी और कमी के बराबर हो देखिए अभी आप यहीं कुश्चन अपने भुक में देखें तो बहुत टाइम आपको लगेगा इससे तुरंत हो जाएगा दस सेकेंड से जादा नहीं लगेंगे देखिए ध्यान से डी एक्स अपांटी को ऐसे दो पार्ट में बाटना है कि इनके जो अंतर रहे दोनों पार्ट का वो ब्रिद्धी अत्वा कमी के बराबर हो तो इस प्रस्ण में D मतलब डिस्टेंस दोरी 200 एक्स का मतलब होने वाले ब्रिद्धे कितने 5 और बटे समय में बचत 2 हो गया तो दोस्तों अगर हम इससे इसको विभाजित कर दें तो ये हमारा आ गया 500 अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा इस रूल का प्रयोग करने के लिए ध्यान दीजिएगा दी एक्स ऐसा गुडनखंड की अंतर ब्रिद्धी अत्वा कमी प्रश्ण में कहा है 5 किलोमीटर प्रतिघंटा तो ऐसे दो पार्ट में तोड़िये कि अंतर जो है वो 5 के बराबर हो तो दोस्तों आप जानते हैं 20 और 25 देखिए गुडन ये 25 दुना 50 पांसो आ गया मित्रों ये जो आया ये इसकी वास्तविक चाल है अब आपके दिमाग में चलाओगा कि कैसे वास्तविक चाल है ये भी तो हो सकता है तो नहीं दोस्त इसमें एक वास्तविक चाल होता है एक बृध्धी अत्वा कमी के बाद तो यहां बृध्धी थी ये उसकी वास्तविक चाल है 20 किलोमीटर प्रतिघंटा और ये उसकी चाल है बृध्धी के बाद कितनी 25 किलोमीटर प्रतिघंटा अगर आपके दिमाग में ऐसा आ रहा कि ये टूटेगा नहीं मित्र अगर ये टूटेगा नहीं तो लॉंग बेस से लगाने पर भी नहीं टूटेगा इसलिए जब भी ये कुश्चन आएगा तो इनके बीच इस तरह का संबंध बनेगा तो ठीक है दोस्तों 10 सेकंड से ज़्यादा नहीं लगेगा ऐसे कई बारा हैं तो इन्हें आप दिमाग में रखिएगा आएए हम लोग दूसरे कुश्चन की तरफ चलते हैं पहला हो गया complete दूसरा इसे मिटा देते हैं आएए दिया है 75 से 97 तक की सभी संख्याओं का योग तो दोस्तों हम लोग खुब पढ़ते हैं सभी संख्या के योग के लिए यन यन प्लस वन बाई टू यन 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 प्लस वन यन स्कॉर्ड सब देकार है आप मेरी एक बात का ध्यान रखिए कि यदि ध्यान से सुनिए का दोस्तों सारे योग फल हल कर लेंगे आप यदि प्रतेक दोपद के बीच का अंतर समान हो अंतर समान मिल जाए दोस्त तो आपको कुछ नहीं करना है आउसत पूछा गया अगर तो आउसत बराबर होता है इसका प्रतम पद प्लस अंतिम पद और बटे दो और दोस्तों अगर इसका योग पूछ लिया गया तो आपका योग होता है आउसत गुड़े पदों की संख्या अब देखे मैंने आपको सम संख्या बिसम संख्या प्राकृत संख्या सारे योगफल के लिए एक सूत्र लिखा दिये कि अगर दो पद के बीच का डिफरेंस से मिल जाए प्रतेक दो पद के बीच का तो आप यूज करेंगे आउसत गुड़े पदों की संख्या आउसत होता है पहला पद प्लस अंतिम पद बटे दो तो आईए दोस्तों इसे अपने प्रश्न पे अपलाई करते हैं 75 से 97 तक पूछा है देखिए 75 प्लस 76 प्लस 77 ऐसे कहता है 95 तक मित्रो ध्या से समझे सारा योगफल आप कर लेंगे यह देखिए 75 एक 76 एक 77 एक 88 एक 89 एक 80 एक 80 मतलब हर पद के बीच का अंतर सेम है तो ये लग जाएगा क्या लग जाएगा योग के लिए लग जाएगा औसत गुरे पदों की संख्या औसत क्या होता है औसत होता है पहला पद 15 अंतिम पद 95 बटे दो अब आप कहेंगे सर पदों की संख्या कैसे निकालेंगे कुछ नहीं करना है पद के लिए आप लाश्ट वाले पद में से जहां से सुरू हुआ इसके पहले वाला घटा दे भाई आपको 74 तक छोड़ना है तो छोड़ दीजिए यह लिजिए 74 घटा दिया तो आ गया 5 में से 4 गया 1 और 9 में से 7 गया 2 तो यहां आपका आगया दोस्त 21 बस मित्र इसी को तो सौल कलिना मैं आ कर रहा हूँ बराबर 5 5 10 9 1 10 7 17 170 बटे 2 गुड़े 21 अब दोस्तों काट लिजिए इसको 2 8 16 17 2 5 10 अब मुझे लगता है कि आपको 21 का पहाड़ा नहीं याद है तो दोस्तों सीधे इसे लिख लिजिए 20 प्लस एक भाई आप 21 लिखें या 20 प्लस एक लिखें दोनों चीजें एक ही होई अब देखिया आसान हो गया 0 हो गया 2 5 10 2 8 16 17 और प्लस इसमें 85 एक पचासी आप कफणाक से उत्तर आ जाएगा आपको समझाना है तो इतनी देर रमायर पढ़नी पड़ी आप करेंगे तो 10 से 20 सिकंड में आपका उत्तर आपके सामने होगा ये रट लीजिए कि प्रतेक दोपद के बीच का अंतर समान है तो मुझे किसी सूतर का प्रयोग नहीं करना है सीधे करना है औसत गुड़े पदों की संख्या औसत होता है पहला यंतिम जोड़कर दोसे भाग और पद मैंने बता दिया ठीक है दोस्तों आईए कुश्चन न रहा दे तो दोस्तों आप तो रट के बैठे हैं X प्लस Y प्लस X गुड़े Y बटे 100 20 त्रिज्जा बढ़ी है तो ब्यास भी बढ़ेगा इसलिए 20 प्लस 20 प्लस 20 गुड़े 20 बटे 100 मित्रों जब आप इसे हल करेंगे तो 40 और प्लस 4 इक्वेल आगे आपको 44 तो इसमें कु दोस्तों आएए चलते हैं कुश्चन नमबर अगले पर बढ़ते हैं 4 पर जरा इसे देख लें दोस्त यहां पर लिखा होगा है A B C M N या D जो भी लिख ले यह बना होगा है आप से कहा गया है कि X की बैलो पुट आउट करनी है कि X की बैलो क्या होगी मित्रों यदि आपक 180D का होता है 180ider का होता है अब देखिए तो यहां दिया है ये 70 ये दिया है 30 और ये भी दिया है 30 यहां यक्स दिया है और इनका युग फल 180 याद कर ल McGee's удे इसे व एक सो एक सो एक्स बगण दोस्तों एक सो असी माइनस साथ तीन दस एक सो तीस आपका उत्तर आ गया कि X की वहलो कितने डिगरी के बराबर है पांच पचास डिगरी के ठीक है दोस्तों तो ये भी आपके दिमाग में बैठ गया होगा इस सारे कुश्चन में तराब के एक्जाम में आते हैं और ऐसे ही आएंगे तो इन्हें प्लीज दिमाग में रखे अब दोस्तों हम लोग देखते हैं कुश्चन नमबर पांच दिया है दोस्तों दो संख्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन है इनका मासा बारा है तो संख्या ग्याद कीजिए दोस्ते याद कर लीजिए अनुपात देकर संख्या दिया हो तो सीधे अनुपात को मासा से गुड़ा कर दीजिए, आपको संख्या मिल जाएगा मेरे भाई, तो आपकी पहली संख्या 24 है, और दूसरी संख्या 36 है, देखिए कितना आसान सा कुष्चन है, ठीक है, आएए, आगे चलते हैं, अगला कुष्चन है, एक बार निगाथ दो डालें, कुष्चन नमबर 6, पांच क्रमागत बिसम संख्याएं, A, B, C, D और E हैं, तो इनका आउसत, अब आपके दिमाग में चला होगा, A प्लस B प्लस C प्लस D प्लस E भाई 5, नहीं दोस्तों, ध्यान से देखिए, अगर मैं कहूं कि मित्र आपको अगली बिसम संख्या फाइंड आउट करनी है, तो कैसे करते हैं, आप पिछली बिसम संख्या में दो अएड कर देते हैं, यही करते हैं दोस्तों, याद कर लीजिए, जैसे मैं बात करो, पहली बिसम संख्या एक है, तो दूसरी कितनी होगी, तो आप क्या करते हैं, एक में दो जोड देते हैं, तीन आ गया, अगली कौन स योगी साथ तो उसी प्रकार दोस्तों A की बहलू तो A होगी लेकिन क्रमा अगत मतलब अगली विसम संख्या A प्लस 2 होगी अगली विसम संख्या A प्लस 4 होगी अगली विसम संख्या A प्लस 6 होगी और अगली विसम संख्या A प्लस 8 होगी अब दोस्तों आउसत बराबर होता है सारे कायोग बटे पदों की संख्या या आउसत मतलब समानतर माद के समान मतलब बीच वाला पद तो यही आपका क्या हो जाएगा दो नीचे दो उपर तो इसका आउसत मान क्या आजाएगा यह आजाएगा A प्लस 4 आप चाहें तो पूरा कल्ले जोड करके तब भी आपको उत्तर यही मिलेगा ठीक है दोस्तों आईए अगला पे कुश्चन पे चलते हैं मित्रों अगला देखिए क्या दिया है आपको दिया है A प्लस B रेशियो B प्लस C A प्लस B रेशियो B प्लस C A प्लस B रेशियो B प्लस C और रेशियो C प्लस A इक्वल दिया है 6,8,7 दोस्तों दो दो पदों का रेशियो है तो ऐसा तो है नहीं कम एक की बैल उच्छे रख दें तो एक नियतांक मानते हैं तो दोस्त A प्लस B बराबर हो गया 6K नियतांक के के रूप में मान लेजिये तो यह हो गया B प्लस C एक्वल हो गया 8K और C प्लस A एक्वल हो गया 7K इन्हें हम अएड कर लेते हैं तो यह क्या होगा 2A, 2B, 2C बराबर कितना? 21 इनमें दो कामन ले लेजिये या पहले हम इसको इधर लिख लेते हैं 21K बराबर 2 कॉमन हो गया A प्लस B प्लस C तो यह 21K बराबर 2 और दोस्तों इसका मान दिया है A प्लस B प्लस C बराबर 14 है तो यहां आप 14 रख दीजिये 21K बराबर 14 दुनी 28 तो K बराबर 28 बटे 21 साथ 24 रख दीजिये कितना आ गया? यह आपका आ गया 4 बटे 3 और दोस्तों A प्लस B प्लस C बराबर 14 दिया है आपसे C का मान पूछा अगर मुझे A B मिल जाए तो C खुद बखुद निकल आएगा और A B यहां मिल रहा है 6K तो 6 इंटू K की बैलो 4 बाई 3 तो यह 3 दुनाई 6 और 4 दुनाई 8 तो यह 8 प्लस C बराबर 14 तो केवल C बराबर 14 माइनस 8 एक्वल किसके 6 के अब मित्रों आप जानते हैं कि यह कुष्चन रेशियो का बेसिक कुष्चन है तो इनकी ट्रिकें नहीं इने सौल्व करना होता है यह आपके एक्जाम में आया हुआ है इस तरीके का यह कुष्चन नहीं इस तरीके का इसलिए मैंने इस पर आपको बताया इसे ध्यान से देखिएगा और बढ़ियां से तयार कर लिजेगा ऐसे कुष्चन बारबार आते हैं ठीक है दोस्तों अब हम लोग कुष्चन नमबर अगले पे चलते हैं देखने में बहुत ही आसान सा कुष्चन लग रहा है कि एकदम आसान है लेकिन करिये दिया है 999 और 2999 इंटू 9 दोस्तों हम क्या करते हैं इसको इसमें गुड़ा करके जोड़ते हैं नहीं नहीं इसको सीधे लिख लिजिए 999 प्लस 2 बाई 999 और इसको मल्टिप्लाई कर दीजिए किस से ट्रिपल नाइन से क्या होगा मेरे भाईयों इसका मतलब 999 गुड़े 999 प्लस इसका इसमें गुड़ा 2 बटे 999 गुड़े 999 कैंसिल हो गया दोस्तों 999 का पहाड़ा आपको नहीं याद है तो हम इसे 1000-1 लिख सकते हैं ध्यान से देखिए इतना गुड़े इतना बितरन नियम इसे कहते हैं मैंने लिख दिया 1000-1 अब आप कर सकते हैं इसका इसमें गुड़ा करेंगे 999 आगे 0000 और एक में करेंगे तो 999 और 2 और है 9 में 2 जोड़ेंगे 11 9 1 हो गया 10 9 1 हो गया 10 9 1 हो गया 10 10 और 10 तो मित्रों इसको अगर solve करें तो आपका कितना आएगा लिखा गया है ठीक है अब देखिए इन सब चीजों को आपको बहतरीन धंग से आना चाहिए कहीं गलत न होने पाए जिससे अब देखिए यहां आपको माइनस करना है तो यहां माइनस करिए और इसको जोड़ना है तो जोड़िए तो देखिए कितना आजाएगा यह जोड़ना है अगर मैं इसको देखिए मैं ऐसे लिख दे रहा हूं माइनस 999 और प्लस 2 तो यह इसमें जोड़ और प्लस चुड़ेगा यह देखिए बारा में से नौ गया तीन आया सही है यहां नौ में से गया जीरो नौ में से गया जीरो यहां आठ बचा और यह आया तो इसका उत्तर यह होगा ठीक है अब देखिए हम लोग अगले कुश्चन पर चलते हैं ध्यान रखिएगा माइनस का मैंने जान बूच कर वहां किया कि आप पकड़ते हैं या नहीं अगला देखिए दिया है एक परिच्छा में दो परिच्छार्थी ने भाग लिया पहले को 20 प्रतिसत और उस 60 नंबर से फेल हो गया दूसरे को 30 प्रतिसत मिला जिसका 60 नंबर अधिक था कुछ नहीं में एकड़म सिंपल है आईए हम लोग इधर सॉल्व करते हैं इसको दिया है पहला वाला 20 प्रतिसत पाया और दूसरा वाला 30 एकड़म सिंपल तरीका है यह यह जो है 60 नंबर फेल फेल का मतलब कम और इसका 60 नंबर ज्यादा अब दोस्तों हमें इनका अंतर ग्याद करना है त तो 30 और 20 का अंतर 10 आ गया इकवल इसका अंतर आ गया 120 अब आपके दिमाग में चला होगा कह रहे हैं अंतर और जोड़ दे रहे हैं नहीं दोस्त देखें ऐसे हैं मैंने कहा आप इतना नंबर पाएंगे तो पास होंगे ठीक है अब आप 60 नंबर से फेल हो गए और मेरा 60 न पाना है तो 60 और अर्था आपको पाना होगा 120 लेकिन अगर आप भी फेल होते मैं भी फेल होता तो अंतर क्या होता गया जाता है ठीक समझ लिया आई है यहां पर मैं लिख भी देता हूं जिससे आपको तकलीप ना हो अगर दोनों पास पास है तो माइनस अगर दोनों फेल फेल है तो भी माइनस लेकिन अगर एक पास है और एक फेल है तो क्या प्लस ठीक है दोस्तों अब 10% और यह आपस में पराबर है क्यों पराबर भाई इनके बीच प्रापतान का परसेंट है 10% और यहां नंबर में 120 अ देखे कितना आसान हो गया, आपको पूरणांग चाहिए, अब आपकी कल्कुलेशन बहतर है, तो ये सब आप नहीं लिखेंगे, डारेक्ट आप लिखेंगे कि इसका पूरणांग है बारा सो अंक, लिखेंगे न मित्रों, तुरंट लिखेंगे बारा सो, क्योंकि ये सब लि में हो रहा था, लेकिन उसने उत्री रांग पूछा, उसके लिए बारा सो नंबर का पेपर हो रहा था, गुड़े, चाहे इनको ले लिजिए, चाहे इनको, जिसकी मर्जी हो, मैं इसको लेता हूँ, ये भाई साहब 20 प्रतिसत पाए, 20 प्रतिसत का मतला, 240 नंबर पाए, इन्होंने बताया, कि मैं 60 नंबर से फेल हो गया, इनके पिता जी पढ़े लिखे नहीं थे, उन्होंने कहा, कि मुझे ये मत बताओ, मुझे ये बताओ, कि कए नंबर पाते तो आप पास हो जाते, इन्होंने कहा, मैं 240 पाया हूँ, और साथ से फेल हूँ, अर्था, अगर म पूछा है आपके दिमाग में चला होगा मित्र 30% ले तो नहीं आएगा आएगा दोस्त 1200 का 30% हो गया 360 और ये 60 नंबर जादा है तो जहां यहां जोड रहे हैं वहां उसको घटा देंगे ठीकर ऐसे कुश्चन काफी बार आते हैं इन्हें दिमाग में रखेगा अब यहीं कभ 3 रांग जितना नंबर पाए हैं बतलब पास होने के लिए जितना चाहिए बटी जितने नंबर का पेपर है और गुड़े सो तो यह कितना हो जाएगा इससे भाग दे देंगे हमारा उत्तर आ जाएगा या सीधे-सीधे देखो भाग देना है तो ऐसे देदो 3-4-12 और 4 से क प्रुष्यन है और बहुत आराम से इसको मैं बताता हूँ दिया है एक पुस्तक विक्रेता था और 2,000 प्रतियां छपवाई मतलब 2,000 किताब उसने बनवाई तो उसका टोटल लागत आया सत्तर हजार दोस्तों ध्यान से देखिएगा सत्तर हजार में 20,000 किताब बनकर तयार हुई और मित्रों 400 किताब मुफ्त में बंटवा दिया वही प्रचार होगा तब है तो किताब दिखेगी अब हमारे पास किताब बच्छी हैं 1600 प्रतियां और इनका हमें विक्रे चाहिए दोस्तों चलिए विक्रे निकालते हैं सर्त थी पुस्तक पर लिखा गया मुल जिसे काते हैं छपा मुल वो था 75 रुपया और इस पुस्तक को बेचना था 20 परसेंट छूट दे के तो या तो 75 का 20 परसेंट लेके हम निकाल दें या तो 20 परसेंट कमी का मतलब 80 बटे 100 दोस्तों देखेगा ध्यान से पचीस तियां पचात्तर पचीस चोग का 100 आप जब इसको करेंगे 30 परसेंट है 20 नहीं है स्वारी 30 परसेंट तो यह हो जाएगा 70 तो पचीस तियां पचात्तर पचीस चोग का 100 यह आ गया साथ तरीक 21 दोसो दस बटे चार में भाग दे देता हूं दोस्त चार पंचे बीस एक 21 दस चार दुनाई आठ और चार पंचे बीस अरथात किताब पर लिखा है 75 रुपया लेकिन एक किताब बेचनी है 52 रुपय पचास पैसे की तो 1600 किताब कितने में बेचेगा एक किताब 52 रुपया पचास पैसा का तो 16 किताब आप गुड़ा कर दें तो यह कितना आ जाएगा देखिए मैं कर देता हूं यह दो जीरो इसके हट गए दस मलों में चले गए 16 पंचे असी 16 दुनाई 32 आठ चालेस 16 पंचे असी और यह हो सत्तर हजार में बेचा कितने में 84 हजार में तो दोस्तों इस अनुसार से उसे लाब हो रहा है कितने का दोस्त सत्तर असी चौरासी 14 हजार का लाब हुआ और लाब प्रतिसत बराबर होता है लाब बटे क्रेम उल्ले सत्तर हजार और गुड़े 100 चौदा पंचे सत्तर और प 2,000 किताब छपवाया 70,000 खर्च करके और जो किताब का मूले था उस पे 30% छूट दिया 75 रुपए की किताब अब मिल रही है 52 रुपए 50 पैसे में 400 फिरी में बट गई तो 1600 बची 1600 में कितने में बेचेगा 84,000 में जब 70,000 की खरीद के 84,000 में बेचेगा तो उसे लाब होगा कितने का 14,000 का लाब प्रस्चत बराबर लाब बटे क्रेम गुड़े 100 यह जितने भी कुश्चन हमने आपको बताए सब बहुत ही बेहतरीन कुश्चन है और आपके एक्जाम में आ सकते हैं बस इस वीडियो में इतना ही धन्यवा